ओम शांती उड़ती कला का अनुभव करने के लिए दो बातों का बैलन्स ज्ञान युक्त भावना और सने युक्त योग ज्ञान युक्त भावना और सने युक्त योग जो योग हो उसमें सने हो और जो भावनाएं हो उसमें ज्ञान हो माना समझ हो ज्ञान माना क्या? समझ तो ज्ञान युक्त भावना कहीं बार हमारी भावनाएं बड़ी स्रिष्ट हैं पर ज्ञान के बगेर हैं जैसे भक्तों की भावनाएं बहुत हैं, पर ग्यान नहीं हैं, तो बड़ी जल्दी उनकी भावनाएं कैसी कभी कैसी कभी कैसी होती हैं, हमारे पास ड्रामा का ग्यान है, हमारे पास आत्मा परमात्मा का ग्यान है, इससे भावनाएं एक रस रह सकती हैं, नहीं तो अगर कभी कभी आपकी इच्छा पूरी हुई तो आपको बहुत अच्छा लगेगा अगर नहीं हुई तो आपको अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि ग्यान नहीं है माना समझ नहीं है समझ बहुत काम करती है कहीं बार कहते हैं हम इतने समझदार नहीं है पर अभी नहीं होंगे तो कब होंगे संगम पर ही समझदार बनते हैं पूरे कल्प में नहीं बनेंगे समझदार क्योंकि संगम पर हमी ज्ञान मिला है हमें समझ मिली है वो भी डारेक्ट मिली है पर मात्मा के माध्यम से मिली है बिली है न, वो समझ जो भगवान ने दी है ये कोई साधारन समझ नहीं है इसलिए भावनाएं ज्ञान युक्तों में चाहिए और सने भरा योग अगर आपकी योग में सने है और ज्ञान युक्त भावनाएं तो आपकी उड़ती कलाई है उड़ती कलाई है अगर आपने इन दोनों का बैलंस बना लिया तो हुद वंडरफुल चीज है आप समझना इसको ग्यान और योग कहा जाता है तो धारनाय तो हो जाती है और जिसको धारनाय हो गई वो सेवा भी कर लेता है धारनाव में अगर उपर नीचे है तो सेवा वो नहीं कर पाता है कहीं न कहीं देभान आ जाता है तो जहां ग्यान है वहां योग है क्योंकि ग्यान मन ही समझ है और जो समझदार है नैचुरली वो जो बाबा कहेगा उसको अपलाई करेगा और जो बाबा कहे उसे अपलाई करने वाला कभी दिल शिकस्त हो सकता है ये दिल शिकस्ती क्यों आती है इसका कारण भी क्या है ज्यान की कमी है योग मिसने नहीं है तो दिल शिकस्ती आती है इसलिए उड़ती कला से ठेरती कला हो जाती है इसलिए कभी चले, कभी उड़े, कभी ठेरे इस सब चीजों की अवस्थाएं बनी रहती है वरना भगवान का ज्यान इतना सर्वोत्तम है इतनी समझ दे दी गई है कि आपकी उड़ती कला ही होगी लेकिन अगर इन दोनों का बैलंस नहीं है तो उड़ती कला नहीं हो सकती है तो आज का जो सार है, इसको पहले फिल कर लो कि कहा क्या जा रहा है अगर आपको समझी नहीं आया तो ये पॉइंट में समझ नहीं आएगा कि बाबा क्या कह रहे है भावनाय रखनी है पर ज्यान के साथ भावनाय तो कोई पत्थर में भी रखता है तो उसे भी भगवान प्यार तो देता है पर वो रसीव नहीं कर पता है क्योंकि उसने पत्थर में तो भावनाय रखी है पर भगवान की पैचान नहीं है न ग्यान नहीं है न तो ग्यान युक्त भावना और सने युक्त योग दोनों बातों के बैलन्स से आप अनुभव करेंगे उड़ती कला का ओके? अब आपको अच्छे से क्लियर होगा बाबा क्या कहना चाहते हैं तो ग्यान हर बात का चे छोटी बातें बड़ी बातें हर बात के समझ दी है वावा ने ओके? ओम शान्ती